जैसा कि तुम लोगों से वादा किया था कि हम और वीडियोस बनाएंगे, बल्कि वादा नहीं था किया, बस कहा था कि हम अगर तुम लोग चाहते हो तो ऐसी मज़ीद वीडियोस बना सकते हैं। तुम लोग सोच रहे हो कि भाई किस वीडियो की बात हो रही है, भाई इस वीडियो की बात हो रही है जिसमें हमने GAN 356 M को दोबारा मेरे ख्याल से 2-3 साल बाद क्लीन करके नए तरह से सेटअप किया था और कह सकते हो एक तरह का एक दोबारा उस क्यूब को नया बनाकर हमने ट्राई किया था कि क्या हम उसको 2023 में यूज़ कर पाएंगे कि नहीं। उसी तरह आज हम अपने एक और क्यूब wrm 2021 जिसकी हालत बहुत बुरी है, टर्न करते हैं तो होता नहीं है, वैसे यहाँ पे शायद लग रहा हो बहुत स्मूथ है, लेकिन सच बताऊं तो ये बहुत बुरा फील हो रहा है इस वक्त। तो आज की वीडियो में हम इसको सेटअप करने वाले हैं। सबसे पहले इसको क्लीन करेंगे और उसके बाद यार इसको सेटअप करेंगे, उसके बाद ब्रेक इन करेंगे सॉल्व करके। ये क्या बकवास क्यूब है, ओ खुल जा, ओ फाइनली हाथ टूटने वाला हो गया। तुम लोग देख सकते हो इस पे ल्यूब जम गया हुआ है, तो इसके लिए हमें गीला कपड़ा मारना पड़ेगा यार। तो I think हमें कोर से शुरू करना चाहिए, बहुत बुरी हालत है। टाइम लैप्स पे चले जाओ। इसको मैंने गीला कर लिया कपड़े को और अब इसको क्लीन करना शुरू करते हैं। लो भाई फाइनली हमने इसको क्लीन कर दिया और 100% इसका रिजल्ट आया। ये बहुत फास्ट हो गया, लाइक मुझे इसका फीलिंग याद भी नहीं था, ये बहुत नेक्स्ट लेवल हो गया। और सेटिंग्स की बात करूं तो मैग्नेट्स को मैंने सेकंड क्लिक पर रखा है, अगर तुम लोगों को नज़र आ रहा हो सेकंड, बस समझ जाओ सेकंड पे हर तरफ से है, जो कि सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट सेटिंग है। और जो स्प्रिंग कंप्रेशन है वो है फोर्थ क्लिक पर। और टेंशन्स तुम लोग देख सकते हो, अगर मैं इसको आ, मतलब आ, एक एवरेज एफर्ट लगाकर ऐसे करूं तो इतनी टेंशन्स तुम लोग समझ सकते हो। और उसके बाद ये अभी तो बहुत अच्छा कॉर्नर कट कर रहा है। अब आगे देखते हैं, सेटअप हमारा स्टार्ट होने वाला है और मैं यहाँ पे सेटअप यो सेटअप करने वाला हूँ। तो भाई मेन प्रॉब्लम क्या है, ये क्यूब बहुत फास्ट है, लाइक मैंने सोचा नहीं था ये इतना फास्ट है। और अब मुझे कहीं ना कहीं स्लो क्यूब्स पसंद आने लग पड़े हुए हैं। जब मैंने ये ख़रीदा था 2021 की बात है, 2 साल हो गए, तब मुझे फास्ट क्यूब्स पसंद थे और तब मुझे ये स्लो लगता था तब भी, हालांकि मुझे फास्ट क्यूब्स पसंद थे और ये एक फास्ट क्यूब ही है, लेकिन तब ये मुझे स्लो लगता है। लेकिन अब जो जो मेरी स्पीड तो नहीं इतनी इंक्रीज़ हुई, लेकिन आ, मुझे कहीं ना कहीं हार्डवेयर्स के बारे में थोड़ा बहुत पता लगना शुरू हुआ है। तो मुझे अब पता लग रहा है कि यार ये तो बहुत फास्ट है और फास्ट क्यूब्स इतने लाइक फिंगर ट्रिक्स आप आउट ऑफ कंट्रोल जाते हैं और भी बड़े मसले हैं, तो स्लो करना ज़रूरी है क्यूब को। फिर भी ये पर्सनल हर बंदे की प्रेफरेंस है, कईयों को फास्ट क्यूब्स पसंद होते हैं और वो स्टिल बहुत अच्छे क्यूबर्स होते हैं, और कईयों को स्लो क्यूब्स पसंद होते हैं और वो भी बहुत अच्छे क्यूबर्स होते हैं।
दूसरा ल्यूब जो इसमें जाएगा वो है एंगस्ट्रम डिग्निटास। हमने ऑलरेडी इसमें वेट फाइव डाल के इसको ब्रेक इन कर लिया और मुझे वैसे अब ये ज़्यादा ही स्लो फील हो रहा है बट हम ब्रेक इन कर लेंगे इसको, वो कोई मसला नहीं, बट ये काफ़ी कंट्रोलेबल है अब। हमें पीसेस खोलने की कोई ज़रूरत नहीं, हम इसको अंदर ऐसे ही लगा सकते हैं। भाई एंगस्ट्रम डिग्निटास डाल के हमने इसको काफ़ी ब्रेक इन किया, मुझे ये ज़रूरत से ज़्यादा इस वक्त स्लो लग रहा है। खैर हम अभी लगाने वाले हैं इसमें मिस्टिक। यार अब हुआ ना ये फास्ट और वो भी एक्सट्रीमली। हमारा हो चुका है सेटअप कंप्लीट और मुझे बहुत क्रीमी फील हो रहा है इस वक्त ये क्यूब। लाइक तुम लोग आवाज़ भी सुन सकते हो, इसके अंदर ऐसा है कि ल्यूब रचा बसा हुआ है। और भाई स्टिल 2021 अभी तो मुझे यूज़ करने के काबिल लग रहा है दो साल बाद भी, आ, लेकिन फाइनल थॉट्स के साथ आता हूँ इसको ब्रेक इन वगैरह करने के बाद। तो तब तक के लिए यार मुझे थोड़ा सा टाइम दो, टाइम दो और सब्सक्राइब कर जाना। भाई आगे हम भाई फाइनली हमने इसको सेटअप किया था, तुम लोगों ने देखा हमने इसको ब्रेक इन किया। और मज़ेदारी की बात, मैं स्पॉइलर देने लगा हूँ थोड़ा सा, average of hundred, average of fifty, average of twelve मेरी पीबी आई है इसके ऊपर यार। आगे जाके बताऊंगा वो कितनी थी, बट उससे पहले इसकी बात करना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका वेट देख लेते हैं, क्योंकि I think wait उस दौर में सेवेंटी सेवन ठीक है, इतना वज़नी नहीं है क्योंकि ये 2021 का क्यूब है, तो तब फिर भी थोड़े आज के दौर के हिसाब से वज़नी क्यूब थे। टर्निंग की डायरेक्ट बात करते हैं, कलर्स ठीक हैं, टर्निंग पे चलते हैं। यार एफर्ट लेस टर्निंग है बट स्टिल बहुत स्टेबल है। आउट ऑफ द बॉक्स ये बहुत फास्ट होता था, बहुत ही फास्ट, बट जब से मैंने इसको ल्यूब किया है ये मस्त स्लो हो गया। स्लो मतलब अच्छे वाला स्लो, जो कंट्रोलेबल जिसको हम बोलते हैं, और स्टेबल। लाइक तुम लोग देख सकते हो ये मुझे एक्यूरेट घुमाने पे मजबूर करता है, जैसे ऑटो करेक्ट नहीं होता वैसे ये समझ लो ऑटोमेटिकली इस पे रफ भी टर्न करूं तो ये ठीक कर देता है भाई, ऐसा कुछ मैं, मैं कह सकता हूँ। कॉर्नर कटिंग की बात की जाए तो तुम लोग देख सकते हो 45 डिग्रीज मक्खन, हाफ पीस मक्खन। एक चीज इसके मैग्नेट्स मुझे पता नहीं क्यों यार वीक लगे, हालांकि मुझे आज तक आर एस थ्री एम के नहीं लगे, ऐसा ऐसा मैं कह रहा हूँ, ऐसा बाकी मैंने किसी का नहीं सुना। लेकिन अगर ऐसे हम चेक करें तो ऐसे स्ट्रेंथ बहुत अच्छी लगती है, बट जब हम इसको टर्न करते हैं तब फील ही नहीं होता कि इसमें मैग्नेट है। शायद यही कमाल है इस क्यूब का कि फील ना होते हुए भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस वो मैग्नेट्स की बेस पे है ऑब्वियसली। अच्छा मैं बता दूं, मैंने सेकंड क्लिक पर मैग्नेट्स को रखा हुआ है। फर्स्ट क्लिक जो है वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है और फिफ्थ क्लिक सबसे वीकेस्ट है, लेकिन फर्स्ट पे अगर रखें तो टक टक की आवाज़ आती है क्योंकि ये मैग्नेट बिल्कुल ऊपर आ जाता है और जो ही हम कम करते हैं ना तो मैग्नेट अंदर जाता जाता है। ठीक है, तुम लोग समझ गए ना। और तुम लोग इसको स्क्रू ड्राइवर से, जो फ्लैट हेड स्क्रू ड्राइवर होता है, एडजस्ट कर सकते हो। जो इसके साथ सॉर्ड्स मिलती हैं ना वो बेकार है। पीबी एवरेजेस की बात की जाए तो भाई सब इलेवन, जो मेरी एवरेज ऑफ हंड्रेड थी वो इस क्यूब पे ten point I think ten point eight something थी, मुझे अब ठीक से याद नहीं है। एवरेज ऑफ जो ट्वेल्व थी वो सब टेन थी और एवरेज ऑफ फिफ्टी भी टेन पॉइंट समथिंग मतलब सब इलेवन थी। तो इस हिसाब से तुम लोग कह सकते हो कि ये क्यूब बहुत मज़ेदार निकला यार। मतलब मैं जब से इसको सेटअप किया, इसको टर्न करने से मैं हट ही नहीं पाता यार। अब तुम लोग कहोगे कि यार आज से साल पहले तो इस क्यूब को बड़ा बुरा भला कहता था और अब अच्छा कहने लग गया। मैं फिर बता दूं, रिसेंटली हारिस आमिर आया था और उसने मुझे बताया, बेसिकली मुझे फील करवाया कि स्लो क्यूब्स कितने ज़रूरी हैं हमारी स्पीड के लिए। उससे पहले मुझे फास्ट क्यूब्स ही पसंद आते थे, लेकिन अब मुझे स्लो, इसीलिए मैं वाई एस थ्री एम भी मुझे पसंद आ गया। और अब ये यार मतलब ये एक और तुम लोगों को बता दूँ, ये मेरा मेन क्यूब बन चुका है। लाइक दो हज़ार इक्कीस का क्यूब दो हज़ार तेईस जाने वाला है, मेरा मेन है यार। स्टेबल, कंट्रोलेबल, नेक्स्ट लेवल यार। एक आखिरी बात, ये क्यूब वो था जहां से मैंने अपनी सेटअप क्यूब्स को सेटअप करने की जर्नी को स्टार्ट किया था। लाइक like, उससे पहले मैं सिर्फ ची ई एम ल्यूब यूज़ करता था या गैन के ल्यूब्स यूज़ करता था, मारू ल्यूब यूज़ कर लिया। लेकिन जो एडवांस लेवल के सेटअप्स होते हैं जो कॉम्प्लिकेटेड थोड़े होते हैं, लाइक वेट फाइव एंगस्ट्रम, ग्राविटास, डिग्निटास का mixture, D N M thirty seven इनमें डालना, मिस्टिक, इस तरह के जितने भी सेटअप थे वो मैंने इस क्यूब से स्टार्ट किए थे। और शुरू में मुझे सेटअप करना नहीं था आता, ये भी एक बहुत बड़ी वजह कि मुझे इस क्यूब से नफरत थी। मैं हर दफ़ा इस क्यूब में सेटअप ख़राब कर देता था। फिर मुझे लगता था कि सेटअप करते साथ इसकी टर्निंग मस्त हो जाएगी, लेकिन नहीं, मैंने ये ऑब्जर्व किया आपको 50 से 100 सॉल्व करने पड़ते हैं सेटअप करने के बाद, फिर आप इसकी फाइनल टर्निंग को अचीव कर पाते हो। तो बस यार इस क्यूब से कुछ ना कुछ यादें जुड़ी हुई हैं और बेसिकली हम एक तरह का यो क्यूब यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमने इसमें यो क्यूब वाला सेटअप किया हुआ है। तो ये क्यूब वाकई में वर्थ है I think so. और इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करता हूँ। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट सब कुछ कर जाना। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबा लो यार, ये नहीं तो ये मजीद गुस्से में आ जाएगा। सब्सक्राइब यार।